हालो फ्रेंड्स वेलकम टू आवर यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स देखिए आज इस टॉपिक पर हम बात करने वाले एक भूती शांदार भूती इंपोर्टेंट टॉपिक मैं आपके लिए लेक्याई हूँ और इस टॉपिक की बात करें तो आप देखिए चाहे SSC का कोई बीपेपर दो चाहे railway का कोई बीपेपर दो चाहे bank का कोई बीपेपर दो इस टॉपिक से आपको definitely हर एक्जाम में एक से दो क्यूशन जरूर देखने को मिलेंगे तो आज हम बात करने वाले फुलफॉर्म की ये बात करेंगे जो जिके की most important फुलफॉर्म है उनकी ये बात करेंगे जो एक्जाम में बार-बार repeat होती हैं उनकी ये बात करेंगे और फुलफॉर्म के यहाँ पे मैंने total 50 क्यूशन लिया है तो guys pen copy लेके बैट जाएं आप लोग और note down कीजिएगा कि ये जो 50 questions है उनमें से आपके कितने questions सही होते हैं पहला question screen पर आपके सामने है और इस question की बात करें यहाँ पर आप देख सकते हो SSC 2015 में ये question पूचा गया है question है कि नाबाड की full form बतानी है क्या होती है नाबाड की full form चार options यहाँ पर दिये हुए है तो guys नाबाड की बात करें तो नाबाड की full form होती है National Bank for Agriculture and Ruler Development यानि कि यहाँ पर option B है यह हमारा correct answer हो जाएगा discussion का option B ठीके मैं बता चुकी हूँ क्या होगा हमारा answer option B है यह यहाँ पर correct answer है National Bank for Agriculture and Ruler Development ये नाबाड की full form है साथी साथ नाबाड की बात हुई है तो नाबाड का headquarter भी पता होना चीए काफी important है बहुत बार पूछा जाता है तो नाबाड का headquarter है मुंबई में और इसकी स्तापना कब हुई तो गैस नाबाड की formation की बात करें तो 12 जुलाई 1982 को नाबाड की formation हुई ये चीज में मैंने बता दी अब यहाँ पर एक कुर चीज note down करनी है कि नाबाड के chairman कौन है वर्तमान में तो नाबाड के वर्तमान में चेर्मेन है डॉक्टर हर्स कुमार बानवाला ठीक है आप देख सकते हो ये वीडियो हम record कर रहे हैं 9 December 2019 को तो अभी present में जो नाबाड की chairman है वो है डॉक्टर हर्स कुमार बानवाला चलो देखते है नेक्स्ट क्यूशन और नेक्स्ट क्यूशन यहां पर जो यूपी PCS 2014 में पूछा गया क्यूशन है कि CFL है इसकी full form क्या है तो गैस CFL की बात करें तो इसकी full form है compact fluorescent lamp आंसर हो जाएगा option A है ये इस क्यूशन का correct आंसर होगा नेक्स्ट यहां पर क्यूशन पूचा है इसरो की full form यहां पर पूची गई है क्या है इसरो की full form तो यहां पर देखी इसरो की बात करें तो इसकी full form है Indian Space Research Organization आंसर हो जाएगा option D है ये हमारा correct answer हो जाएगा आम देख सकते हो ये क्यूशन RRB 2003 और SSE 2011 में पूचा गया है तो answer हम देख चुके option B, option D है ये हमारा correct answer है इसरो की full form Indian Space Research Organization साथी हम बात करेंगे इसरो का headquarter कहां पर है तो guys इसरो का मुख्याल है बेंगलूरू में और इसरो की स्तापना कब हुई तो इसरो की स्तापना हुई 15 अगस्त 1909 को यहां पर मैं date लिख देती हूं देखो 15 अगस्त 1969 को इसरो की स्तापना हुई अब यहां पर main important चीज इसरो के वर्तमान में chairman कौन है तो इसरो के वर्तमान में चेरें डॉक्टर के सिवान आपको याद रखना है और founder को नई इसरो के वह भी आपको पताओना चाहिए बहुत बार पूछा जाता है तो इसरो के फाउंडर है विक्रम सारा भाई अगला देखें यहां पर क्यूशन अगला क्यूशन है कि आसियान है इसकी यहां पर बतान का करेक्ट आंसर होगा अब यहां पर देखो आसियान की बात हुए तो गाइस इसका हैड कोटर काम पर है तो इसका जो मुख्याल है वो है जकारता इंडोनेशिया में और इसकी फुल पॉम अल्रेडी बता चुके हैं इसकी स्तापना कब हुई वो भी आप देख सकते हो यह इसका विश्तारित रूप यानि की फुल फॉम पूछिए क्या होती है आर्बी आई की फुल पॉम तो यह तो सब भी को पता होगा कि आर्बी आई की फुल फॉम है रिजो बैंक ऑफ इंडिया ऑप्शन डी है यहां पर करेक्ट आंसर होगा अब फुल फॉम तो हमने देख एक्ट के दोरान और वर्तमान में गवर्नर कोन है अर्बी आई के तो गैस वर्तमान में गवर्नर है सक्तिकान दास यह भी हमने यहां पर डिसकस कर लिया है अब यहां पर आप देख सकते हो इस क्यूशन को आई बी यानि इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो 2013 का पेपर हुआ उ इसकी फूल फॉर्म होती है वह हो दि जियो सिंख्रोनस टैलऺ लॉंट लॉंटर बीकल तो आंसर हो जाएगा ऑपशन भी है यहां पर करेक्ट आंसर है जी सिंख्रोनस टैलाइट लॉंट वीकल जीए़सल वी की फूलफोर्म है next यहां पर question पूछा जारे कि computer में जो IC लगी होती है तो IC की full form क्या होती है क्या होता है इसका अर्थ यहां पर पूछा गया है guys IC की बात करें तो इसकी full form होती है integrated circuit answer हो जाएगा option B यहां पर correct answer है और यहां पर देखिए इसक्यूशन का answer हम बता चुके है integrated circuit यानि के option B है यह इसक्यूशन का correct answer हो जाएगा IC की full form आप देख सकते हो इसक्यूशन को RRB 2005 और SSE 2013 पूछा गया है next यहां पर देखिए SIM की full form पूछिए guys ध्यान दीजिए इसक्यूशन में हमसे पूछा है SIM की full form क्या होगी तो SIM की बात करें तो इसकी full form होती है subscriber identity module तो correct answer हो जाएगा subscribers identity module यहां पर correct answer हो जाएगा यानि कि option A है यह इसक्यूशन का correct answer है next यहां पर question पूछा है कि UNFCCC की full form क्या होगी यह यहां पर पूछा गया है तो देखो UNFCCC के बात करें तो इसकी जो full form होती है वो the United Nations Framework Convention on Climate Change यानि कि यहां पर जो हमारा answer होगा option D के साथ जा रहा है United Nations Framework Convection on Climate Change यह इसकी full form है option D correct answer है यहां पर और आप देख सकते हो RRB NTPC 2016 को जो paper हुआ उसमें पूछा गया है question है नेक्स्ट यहां पर question है ALU की full form पूछी गई है क्या होती है और इस question को SSC 2014 और 2015 में पूछा गया है तो guys ALU की बात करें तो सब भी को इसकी full form पता होगी arithmetic logic unit यहां पर correct answer है option C हमारा correct answer है next यहां पर देखिए question पूछा गया है कि modem की full form क्या होती है तो guys modem की बात करें तो इसकी full form होती है modulator और demodulator answer हो जाएगा option B और इस question को आप देख सकते हो DMRC 2009 में पूछा गया है यहां पर answer हो जाएगा जो AIDS की पूछी गई है तो acquired immune deficiency syndrome यानि के option B correct answer है यहां पर और RRB 2008 में यह question पूछा गया है next यहां पर पूछा है NASA की full form पूछी गई है अब गाईस देखिए NASA की बात करें तो इसकी full form होती है तो NASA का मुख्याल है Washington DC में और NASA की स्टापना करें तो यहां पर date में लिख देती हूँ 29 जुलाई 29 जुलाई 1958 को नासा की स्टापना होई next देखिए यहां पर question है कि MRI की full form यहां पर पूछी गई है क्या होती है और यहां पर इस question के लिए देखिए options आप देख सकते हो कितने सारे options यहां पर दियो है चार options और यहां पर main चीज आप देखिए यह जो question है MRI की full form यह UPPCS 2012 RRB NTPC 2016 में पूछा गया है MRI की full form पूछी है तो गईस MRI की बात करें तो इसकी full form होती है magnetic resonance imaging आंसर हो जाएगा option C next यह आप पर question पूछाए कि जो SIDB है इसकी full form बताने है क्या होती है SIDB की full form तो गईस note down कीजिए SIDB की full form होती है Small Industries Development Bank of India यानि की option A के साथ हम जा रहे हैं तो answer हो जाएगा option A है यह हमारा discussion का correct answer है अब बात हुई है SIDB की तो SIDB का headquarter कहां पे है तो गईस SIDB का headquarter लखनाव में और SIDB की स्टापना की बात करें तो 2 April 1990 यानि की 2nd of April 1990 को SIDB की क्या होई स्टापना होई SIDB के जो chairman है वर्तमान में वो है आलोक दिवेदी next याँ पर question पूछा गया है आपसे की land का earth क्या होता है इसकी full form क्या होती है तो guys land जो है इसकी full form होती local area network answer हो जाएगा option B और इस question को आप देख सकते हो कहां-कहां पूछा गया है SSE 2012 में पूछा गया है UPPCS 2014 में भी पूछा गया है next यहाँ पर question पूछा गया है कि CTBT की है इसका बताना है किसकी full form है यह यहाँ पर बताना है इसक्यूशन को SSE 2006, 7 और 9 में पूछा गया है तो यहां CTBT की बात करते हैं तो इसकी full form है comprehensive test band treaty तो answer हो जाएगा option A correct answer होगा next देखे RAM की full form पूछी गई है और RAM की full form हो दिया random assess memory तो answer यहाँ पे हो जाएगा option B यहाँ इसक्यूशन का correct answer है random assess memory RAM की full form है और इस क्यूशन को RRB 2008 और SSE 2014 में पूछा गया है next देखे RAM पे ROM की full form पूछी गई है तो guys ROM की बात करें तो इसकी full form होती read only memory read only memory यानि कि option A के साथ हम जा रहे है option A correct answer है next देखे RAM पे क्यूशन हमसे पूछा जा रहे है कि radio संचारन में जो FM होता है इसकी full form बतानी है क्या होती है इसकी full form इसक्यूशन को पूछा गया था RRB NTPC 2016 का जो paper हुआ उसमें तो देखो FM की full form क्या होती है frequency modulation तो answer हो जाएगा option D correct answer है इसक्यूशन का next देखे यहाँ पे try की full form पूछी गई है guys क्या होती है इसकी full form तो आप note down कर सकते हो इसकी full form होती है टेली कोम regulatory authority of India यह इसकी full form है तो हम किस option के साथ जा रहे है कौन से option में है यह option D में answer हो जाएगा option D हमारा correct answer है और try की बात करें तो इसका मुख्याल है नई दिल्ली में और इसकी stopना हुई इसकी stopना हुई यह भी आपको याद रखना है next यहाँ पर GPS की full form पूछी गई है और यह NTPC 2016 में पूछा गया question है तो GPS की बात करें तो इसकी full form सभी को पता होगी Global Positioning System option A correct answer है next यहाँ पर question पूछा है कि IPC का full form क्या होगा यह यहाँ पर पूछा गया है guys IPC की बात करें तो इसकी full form होती है Indian Panel Code option B यहाँ पर correct answer है next देखिए Interpol की full form यहाँ पर पूछी गई है और Interpol की बात करें तो इसकी full form होती है International Police Organization तो यहाँ पर हमारा answer हो जाएगा option A में है यह International Police Organization option A यहाँ पर correct answer हो जाएगा और Interpol की बात करें तो इसका headquarter कहाँ पर वो भी आप देख सकते हो तो इसका headquarter है Lyon France में हाना यह भी आपको याद रखना है चलो next देखिए OMR की full form बतानी है SSC 2014 का क्यूशन है तो OMR की बात करें तो इसकी full form होती है Optical Mark Reader OMR की full form आप देख सकते हो Optical Mark Reader next यहाँ पर क्यूशन है WTO की full form बतानी है क्या होती है तो देखो WTO की बात करें तो इसकी full form होती है World Trade Organization तो किस option में है यह World Trade Organization option B में है यह तो answer हो जाएगा option B अब यहाँ पर WTO की बात करें तो इसका headquarter भी आपको पताओना चीए कि इसका headquarter काँप है तो गईस WTO का जो मुख्याले है वो है Geneva Suiser Land आपको याद रख रहे है Geneva Suiser Land और इसकी stopना कब हुई इसकी stopना हुई एक जनवरी उन्नी सो पिच्च्यान में में next ही आप पूछे है कि DTP की full form पूछी गई है क्या होती है DTP की full form तो इसकी full form है desktop publishing आंसर हो जाएगा option B यहाँ पर इस question का correct answer है next ही आप आरपी आप की full form पूछी गई है क्या होती है और इस question को आप देख सकते हो RRB 2004 और 2013 में पूछा गया यह question तो गईश देखिए क्या पूछा है आप देख सकते हो हमसे question पूछा है कि जो यह RPA पे इसकी full form पूछी गई है तो हमारा answer हो जाएगा railway protection force तो railway protection force यहाँ पर correct answer है option C यहाँ पर correct answer है next ही यहाँ पर पूछा है कि NPA की full form पूछी है जो banking छेतर में जो NPA इसकी full form क्या होती है तो इसकी full form होती है non performing assets तो right answer हो जाएगा option C है यह मारा इस question का correct answer होगा next ही question यहाँ पर पूछा है कि IMF की full form क्या होती है तो guys IMF की बात करें तो international monetary fund यह इसकी full form है तो हमारा answer हो जाएगा option B यहाँ पर correct answer हो जाएगा अब बात हुई है IMF की तो आपको headquarter पता होना चाहिए कहां है IMF का headquarter तो इसका headquarter है Washington DC में इसका headquarter है और इसकी stopना कब होई वो भी आप देख सकते हो 27 दिसंबर 1945 को IMF की stopना हुई next यहाँ पर PEN की full form पूछी गई है तो गाईस PEN की बात करें तो इसकी full form होती है permanent account number answer हो जाएगा option B correct answer है next यहाँ पूछाए कि NATO की full form क्या होती है SSE 2014 का question है तो देखो NATO की बात करें तो इसकी full form होती है North Atlantic 30 organization तो कौन से option में option D में है तो answer हो जाएगा option D correct answer है NATO की बात करें तो NATO का headquarter भी पता होना चीज़ जो की Brussels Brussels Belgium में इसका headquarter है और इसकी stopना कभूई 4 अप्रेल 1909 को NATO की stopना हुई next देखिए next यहाँ पर क्यूस ने SEBI की full form बतानी है तो देखिए SEBI की बात करें इसकी full form क्या होती है इसकी full form होती है Securities and Exchange Board of India option B के साथ हम जा रहे Securities and Exchange Board of India यानि कि यहाँ जो हमारा answer होगा option B यहाँ पर correct answer है और guys SEBI की बात करें तो इसका मुख्याले भी आपको पता होना चीए जो की है मुंबई में मुंबई में SEBI का मुख्याले है और SEBI की स्तापना हुई 12 अप्रेल 1902 में में ये भी आपको याद रखना है और वर्तमान में जो chair person कौन है SEBI की ये भी पता होना चीए तो वर्तमान में chair person है अजे तागी नेक्स देखिए यहाँ पे internet की छेतर में जो www है इसकी full form क्या होती है तो ये तो सभी को पता होगा worldwide web यहाँ पे correct answer हो जाएगा option D next यहाँ पूचा है कि LCD है इसकी full form क्या होती है देखो IBM की internet service bureau 2014 का question है तो LCD की बात करें तो इसकी full form होती है liquid crystal display answer हो जाएगा option A next यहाँ पे पूचा ILO की full form क्या होती है ये यहाँ पे पूचा जा रहा है और ILO की बात करें तो इसकी full form होती है international labor organization option D के साथ हम जा रहे option D हमारा correct answer है साथ ही साथ हम बात करें ILO का मुख्याले कहाँ पे है तो ILO का headquarter है जनेवा स्विजर लेंड में और इसकी स्तापना कब हुई काफी important है तो इसकी स्तापना हुई 29th October 1919 को next यहाँ पे PIL की full form पूची गई है MPPSC 2014 में पूचा गया question है तो guys इसकी जो full form होती है वो थिया public interest litigation answer हो जाएगा option C यहाँ पे correct answer है next यहाँ पे पूचा है कि when की full form क्या होती है तो guys when की बात करें तो इसकी full form होती है देखो यहाँ पे एक second question तोड़ा पीछे हो when की बात करें तो इसकी full form क्या होती है इसकी full form होती है wide area network option A है यह हमारा इस question का correct answer है बहुत बार यह question पूचा जाता है next यहाँ पे GSM की full form बतानी है जो की RRB 2016 का question है तो यहाँ पे देखो GSM की बात करें तो इसकी full form क्या होती है तो guys इसकी full form होती है global system for mobile communication तो answer हो जाएगा option D है यहाँ पे correct answer है next यहाँ पे question पूचा है कि जो CT scan है इसमें जो इस CT है इसकी full form क्या होती है तो guys इसकी full form होती है computed tomography तो answer हो जाएगा option D है यहाँ पे correct answer है आप देख सकते हो RRB NTVC 2016 का question है next यहाँ पे पूचा है कि EVM है इसको क्या कहते है इसकी full form क्या है तो guys EVM की full form है electronic voting machine answer हो जाएगा option C है यहाँ पे correct answer है और देखो आप देख सकते हो UPSC 2011 का question है next यहाँ पे पूचा है कि HTTP की full form बतानी है क्या होती है और SSC 2008 का question है यह तो guys HTTP की बात करें तो इसकी full form होती है Hyper Tax Transfer Protocol option D यहाँ पे correct answer है next देख सकते हो आप question क्या है यहाँ पे पूचा है HTML की full form पूची गई है और आप देख सकते हो execution की अगर हम बात करें HTML की तो RRB 2016 और UP UP की जो constable की परिक्षा हुई थी 2014 की उसमें पूचा गया था execution तो यहाँ पे HTML की अगर हम बात करते हैं तो answer हमारा होगा Hyper Tax Markup Language यानि कि option A हमारा execution का correct answer हो जाएगा यह होती इसकी full form अब यहाँ पे पूचा है CNG की full form क्या होती है और यहाँ पे देखे आप देख सकते हो यहाँ पे execution की बात करें CNG की काफी important question है तो इसकी full form होती compressed natural gas answer होगा option A यहाँ पे execution का correct answer है next यहाँ पे WWF की full form पूची गई है तो इसकी full form होती है World Wildlife Fund answer हो जाएगा option B है यहाँ पे correct answer है next यहाँ DVD की full form पूची गई है और गैस DVD की बात करें तो इसकी full form होती है Digital Versatile Risk यानि कि option C है यह हमारा execution का correct answer है देखो NTPC 2016 और SSE 2013 पूचा गया question है next यहाँ रो की full form पूची गई है जो की RRB NTPC 2016 का जो paper हुआ था इसमें पूचा गया था तो गईस रो की बात करें तो इसकी full form है Research and Analysis Wing answer हो जाएगा option D next यहाँ SMS की full form पूची गई है SMS की बात करें तो इसकी full form होती है short message service option C correct answer है 2014 में पूचा गया है RRB 208 में पूचा गया है और RRB NTPC 2016 में पूचा गया है तो यहाँ पे ATM की बात करें तो इसकी full form होती है automated teller machine answer हो जाएगा option C है यह मारा discussion का correct answer है next यहाँ पूचा है कि जो पाकिस्तान के संदर में जो ISI है इसकी full form क्या होती है तो guys इसकी full form होती है inter services intelligence guys देखे एक काम आप जरूर कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को like कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास वीडियो को share कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास वीडियो पहुँच पाए और आपको पसंद आ रहा है वीडियो तो like share तो जरूर कीजिएगा guys तो यहाँ पर देखो इस question का answer हम देख चुके हैं यह सारे questions है बहुत important question है अगर आपने वीडियो को starting से लेके last तक देखा होगा अब तक पूरा वीडियो आपने देखा होगा तो आपको खुद को पता चलाओगा कि यह जो questions है कितने important questions हैं और इस topic से definitely आपको हर exam के अंदर एक से दो questions देखने को मिलेगा चाहे वो कोई भी SSC का paper हो चाहे RRB यानि की railway का कोई भी exam हो चाहे bank का कोई भी exam हो हर exam में यहां से questions देखने को मिलता है आज के इस session में इतना ही रखते हैं तो आज का अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जादा जादा share कर दीजिए वीडियो को like कर दीजिए और साती साथ चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर दे और साती साथ गंटी कीचिन को जरूर दबा लीजिएगा जिससे आपको हर वीडियो की latest update मिलती रहेंगी Thank you for watching this video